जैसे कि आप देख पा रहे हो मैं आसुस का लैपटप यूज़ कर रहा हूं और इसमें इसमें सिंगल आडियो इंपुट आउटपुट है जैसे कि हाल फिल अभी सभी लैपटप में यही पोर्ट आ रहे हैं जैसे आपका सेलफोन होता है उसमें आपके हेटफोन के लिए जो साउंड चाहिए होगा तो आप वह भी ले सकते हैं और नहीं आप इनिशल बेसिस पर हैं तो मैं रिकमेंड करूंगा अगर आपके पास अच्छा सेलफोन है तो उसके साथ आए हुए जो हैटफोन होते हैं उसका जो यह माइक होता है इसकी कॉलिटी भी बहुत अच्छी हो तो चलिए देखते हैं कि इसे कैसे कंफिगर करना है तो मैं अभी आपको प्लगिन करके बताऊंगा और सीधे हम लोग स्क्रीन के तरफ जाके इसका कंफिगरेशन करेंगे तो यहाँ पर मैं अभी अपने लैप्टॉप के पोर्ट में से प्लगिन कर देता हूं चलिए इसक स्क्रीन के उपर ऐसा एक डायलोग बाक्स आपको नजर आएगा तो चलिए अब आगे आपको जो भी साउंड मिलेगा वो इसी हैटफोन से मिलेगा और मैं कंफिगर करके बता देता हूं आपको सो जैसे कि आप देख पारे है अभी हम लैप्टॉप स्क्रीन के उपर है यह डायलग बॉक्स Colle put रहा है इसमें के अब po to headset पर क्लिक करना है बाकि किसी option पर क्लिक नहीं करना है ना ही headphone पर ना ही माइक पर बस इसे click करना है headset पर और okay कर देना है और close कर देना है अगर यह आपको option नहीं आता है तो आप अपने control panel में जाके audio manager में भी जा सकते हैं जो भी आपका audio manager होगा मेरा real tech का है तो यहां पर right click कीजे recordings में जाहिए और इसमें जो आपका जो mic वाला part होगा उस पर right click कीजे यह फिर आप double click भी कर सकते हैं यहां पर properties पर click करना है यह double click कर लिजे फिर उसमें आपको listening पर जाना है listening में आपको listen to this device क्लिक कर देना है और okay कर देना है अब आपको जो mic में है आपके speaker portion है उसे कान में लगा लेजे और अपने mic में बोल के देखिए अगर आपको आवाज return सुना ही दे रही है तो इसका मतलब आपके जो configuration है properly work कर रहा है तो जो भी आप ही आप sound उप सुन रहे ह है वो इसी headphone का sound है अब देख पा रहे हो कितने अच्छी quality दे रहा है initial basis के लिए बहुत अच्छा recommendation है तो अगर इस वीडियो से आपको जरा से भी help हुई है तो please like करना ना भूलिए subscribe करना ना भूलिए और इस channel पर मैं दो तरीके से video upload करूंगा एक professional graphic designers के लिए पूरा A to Z course मै upload करने वाला हूँ tools के बारे में information पूरी में दे रहा हूँ अभी धिरे धिरे और जो designing के concept होते हैं उनको भी clear कर रहा हूँ जैसे logo बनाना होता है brochure बनाना होता है और उनको कैसे उनका concept prepare किया जाता है वो भी और साथ में जो basic users होते हैं उनके लिए भी कि कैसे वो channel को अपने बहुत अच्छे तरीके से enhance कर सकते हैं यह सारी चीज़ा इसी channel में आपको मिलेगी तो फिर मुलाकात होगी आपसे कल अगले वीडियो में तो तब तक के लिए good bye